माता की आशा करते हैं आप सभी कुशल मंगल होंगे। चलिए आज बात कर लेते हैं कि माता काली के किस स्वरूप की घर में पूजा करें। देखिए, गाँव में बहुत सारी माताएँ बहनें होती हैं जो माता काली की पूजा करती हैं और जिनके घरों की ये कुल की देवी होती हैं, क्योंकि माता मदानन के जोड़े में ये माता चलती हैं। पहले माता मदान वाली को पूज कर बाद में काली माता के स्थान पर दिया लगाती हैं बहुत सारी माताएँ बहनें। अब उनको ये नहीं पता होता कि माँ काली के हम किस स्वरूप की पूजा करें, कौन सा स्वरूप उनका घर में रखें। देखिए, अगर आपको माता काली के रूप की पूजा करनी है और उनका चित्र, पहली बात तो है आपके आप उनका चित्र या मूर्ति घर में ना लेकर आए। अगर मूर्ति घर में लाए तो वो बिल्कुल हथेली के छोटे मध्यम भाग के आकार की होनी चाहिए, क्योंकि महाकाली की मूर्ति सिर्फ माता के सिद्ध पीठों में या फिर चौकी दरबारों में जहाँ उन्हें प्राण प्रतिष्ठित किया जाता है वहीं पर सही होती है। वैसे माँ काली की मूर्ति घर में लाने से क्या कहा जाता है, सुना जाता है कि क्लेश बढ़ता है। माँ काली का चित्र ही अपने घर में रखें और चित्र भी नील वर्ण, नीले रंग का, जिसमें माता काली नील वर्ण की हो, काले स्वरूप वाली नहीं, डरावने स्वरूप वाली नहीं। हम वीडियो में आपको चित्र भी दिखाएँगे माँ के, कौन से आपको रखने चाहिए, कौन से नहीं रखने चाहिए। देखिए, अब माता काली की पूजा जो कोई सच्चे मन से करता है, शुद्ध भाव से करता है, वो चाहे किसी भी रूप में माँ को पूजे, चाहे उनके पास माँ का चित्र है या नहीं। माँ कभी नहीं कहती मेरे किसी भी रूप की किसी चित्र की पूजा करो। माँ तो सिर्फ ये कहती है कि मैं माँ हूँ, मुझे सिर्फ मन से याद करो, मैं जरूर आऊंगी। और क्योंकि हम भी माँ काली के भक्त हैं, हमारे घर में भी माँ का चित्र है जो हमारे गुरु ने हमें दिया है और गुरु आज्ञा से हम उन्हीं की सेवा करते हैं और गुरु की राह दिखाई हुई राह पे चलते हैं। तो देखिए, जिस चित्र में माता काली नील वर्ण की हो, दिगंबरा स्वरूप जिनका हो, बिना वस्त्रों के, जिसमें माता ने जो नरमुंडों की माला पहन रखी है और उनके कटे हुए हाथ हैं जो उनसे वस्त्र बनाया है माँ ने, जिसे हम दामन बोलते हैं, वो उनके हाथों से बना है। एक हाथ में नरमुंड, एक हाथ में माँ की कटार और खप्पर और त्रिशूल, और जिसमें माँ की हल्की मुस्कान है, उनकी जीवा, उनका ये जो नीचे वाला भाग होता है ना, जिसे हम ये चिन चिन ठोडी बोलते हैं, उस तक माँ की जो जीवा होती है उससे थोड़ा नीचे, और मुस्कुराते हुए स्वरूप में जो गहनों से सुसज्जित हो, सजी हुई हो, सुंदर स्वरूप माँ का ऐसा चित्र घर में रखना चाहिए। उसकी पूजा करने से हमें माँ की अनुभूति होनी चाहिए, ना कि ऐसे काले और डरावने स्वरूप को घर में रखकर। देखिए, अब काले और डरावने स्वरूप, अब माँ तो माँ है, किसी भी स्वरूप की पूजा करो, पर फिर भी गृहस्थों के लिए माँ काली की किस चीज़ की जोत जलाएँ? माँ काली की जोत देखिए, देसी घी की जलानी चाहिए गृहस्थों के लिए, क्योंकि देसी घी की जोत जलाने से घर में हर प्रकार से सुख शांति आती है। और जो मांत्रिक लोग होते हैं, जो मंत्र का जाप करते हैं माँ काली के या फिर अपने गुरु मंत्र के, उन्हें तिल के तेल की जोत जलानी चाहिए, क्योंकि तिल का तेल तांत्रिक क्रियाओं के लिए, तांत्रिक मंत्रों को सिद्ध करने के लिए उसकी जोत जलाई जाती है। और जो माँ काली को ही अपना सर्वस्व मानते हैं, उनके सिवा किसी अन्य देवी देवता की पूजा नहीं करते, उन्हें माँ की सरसों के तेल की जोत जलानी चाहिए। अब क्योंकि हमारा तो हाथ ही माँ काली का है, हमारे सिर पर तो हमारी तो आराध्या देवी माँ काली ही है, इष्ट देवी भी महाकाली हैं, हमारे तो रोम रोम में माँ बसती हैं, तो हम तो माँ को ही सब कुछ अपना मानते हैं। और माँ काली के जोड़े में माँ पाथरी वाली, माँ मदान वाली चलती हैं, जो हमारे कुल की कुल देवी हैं, तो हम सरसों के तेल की माँ की जोत जलाते हैं। अब जो ग्रस्त लोग हैं उन्हें माँ काली की पूजा करने के लिए देसी घी की जोत जलानी चाहिए, जिससे आपके घर में किसी भी प्रकार की नकारात्मक ऊर्जा नहीं आएगी। तो आशा करते हैं जानकारी आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं नई जानकारी के साथ। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि नए नए अपडेट, नई नई वीडियो और छोटी छोटी ऐसी जानकारी आपको हमारे चैनल पर मिलेगी जो आपको कोई नहीं बताएगा। तो चलते मिलते हैं अगली वीडियो में। जय माता की।